Hello everyone, I am Sonal Tanwar, your educator. Welcome back to my channel the Hindu answer classes. आज हम लोग संडे और मंडे दोनों ही दिन के आर्टिकल्स कवर करेंगे, क्योंकि कल हमारी RTM series वाली वीडियो आई थी। मुझे ये देखकर काफ़ी अच्छा लग रहा है कि आप मेरी वीडियोस को इतना पसंद कर रहे हैं और मेरे एफर्ट्स को इतना अप्रिशिएट कर रहे हैं। So thank you so much for that. मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि मैं आपको एक क्वालिटी ऑफ एजुकेशन प्रोवाइड कर सकूं और आपके हर स्टेप में आपको गाइड कर सकूं। बाकी अगर आप मुझे कोई सजेशन देना चाहते हैं या आपके पास कोई डाउट या क्वेरी है तो आप मुझे बेझिझक कमेंट कर सकते हैं या आप मुझे मेरे Facebook Page पर भी मैसेज कर सकते हैं। क्लासेस के सभी pdf और इम्पोर्टेंट अनाउंसमेंट्स आपको मेरे telegram चैनल पर मिल जाते हैं, इसलिए आप मेरा telegram चैनल ज्वाइन कर लें, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए कर लेते हैं अब अपनी आज की क्लास स्टार्ट अपने पहले आर्टिकल से। तो हमारा पहला आर्टिकल है psoriasis drug gets DGCI nod for emergency use. Context ये है कि DGCI यानी कि drugs controller general of India ने एक मेडिसिन है जिसका नाम है आइटोलिजुमेब, उसको एक क्लियरेंस दे दिया है कि इसको हम अब कोविड नाइन्टीन के केसेस जो भी मॉडरेट से लेके सीवियर केसेस हैं उसमें हम अब ये मेडिसिन यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि काफ़ी सारे ट्रायल्स के बाद ये देखा गया है कि ये जो दवाई है वो सीवियर केसेस के लिए इफ़ेक्टिव है। तो हम जान लेते हैं क्या है ये दवाई इटोलिजुमेब। ये जो ड्रग है ये basically severe chronic plaque psoriasis disease को ट्रीट करने के लिए यूज़ की जा रही थी, लेकिन काफ़ी सारे ट्रायल्स के बाद ये रिपोर्ट सामने आई है कि ये मॉडरेट से लेकर सीरियस जो केसेस हैं कोविड नाइन्टीन पेशेंट्स में वो उनको भी क्योर करने में ये काफ़ी इफ़ेक्टिव सामने आई है। तो हम जान लेते हैं क्या है प्लेक सोरियोसिस। प्लेक सोरियोसिस एक तरह का ऑटो इम्यून कंडीशन है, यानी कि आपको पता है कि हमारा इम्यून सिस्टम कैसे वर्क करता है। कोई भी बाहर का एंटीजन यानी कि कोई भी वायरस, बैक्टीरिया, फंगाई जब आपकी बॉडी में एंटर कर जाता है तो आपका जो इम्यून सिस्टम है वो एक तरीके का प्रोटीन जनरेट करने लगता है उस वायरस, उस एंटीजन से फाइट करने के लिए। तो, लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि ये जो इम-, हमारा इम्यून सिस्टम है वो इतना ज़्यादा, अ, जो प्रोटीन है वो डेवलप करने लग जाता है कि हमारे बॉडी में ही auto immune system, auto immune condition जो है वो जनरेट हो जाती है। अब इससे होता क्या है कि जो हमारी स्किन की सेल्स हैं वो बहुत ज़्यादा बिल्डअप हो जाती हैं और वो उनका जो, अ, स्केल्स हैं वो, अ, और भी ज़्यादा बढ़ने लग जाती हैं हमारी स्किन्स में, जिससे हमारी स्किन्स जो है वो, अ, फूलने लग जाती हैं, इचीनेस आ जाती है, हमारी स्किन ड्राई होने लग जाती है, पैचेस देखने को मिलते हैं। तो ये इस बीमारी का आप सिम्टम्स कह सकते हैं जो कि है सीवियर क्रॉनिक प्लेक सोरियोसिस। तो ये जो बीमारी है, ये मेडिसिन है, ये इस बीमारी पे बेसिकली यूज़ की जा रही थी, लेकिन काफ़ी सारे रिजल्ट्स, काफ़ी सारे ट्रायल्स के बाद ये पता लगा है कि ये मॉडरेट से लेके सीरियस, अ, जो केसेस हैं कोविड नाइन्टीन के उसमें भी ये काफ़ी इफ़ेक्टिव देखने को मिली है।
ये जो दवाई है ये सिर्फ इमरजेंसी यूज़ के लिए ही है। जब कोविड नाइन्टीन के पेशेंट्स में जो कि मॉडरेट से लेके सीवियर केसेस होते हैं, जब उन पेशेंट्स में एक्यूट रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिम्टम्स देखने को मिलते हैं, तब ये सी एस एस जो है वो, अ, यू, आता है उनकी बॉडी में। इसका मतलब है कि जो हमारा इम्यून सिस्टम है वो जो वायरस है उसको इतना, अ, ज़्यादा न्यूट्रलाइज मतलब कम करने की कोशिश करता है और हद से ज़्यादा हमारा इम्यून सिस्टम जो है वो वर्क करने लग जाता है, जिससे कई बार क्या होता है कि हमारे जो लंग्स होते हैं वो डैमेज हो जाते हैं या फिर, अ, बॉडी के अदर ऑर्गन्स जो हैं वो, अ, डैमेज हो जाते हैं। कई बार इसकी वजह से पेशेंट की डेथ भी देखने को मिलती है। अब एक्यूट रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम का मतलब क्या है कि ऐसी रेस्पिरेटरी बीमारी जिसमें जो हमारा लंग है वो अपनी एक्सपेंड करने की कैपेसिटी खो देता है। यानी कि हमारा लंग एक्सपेंड कब होता है, जब अप-, हम अपने लंग में सांस लेते हैं। जब हम सांस लेते हैं तो हमारे लंग में हवा जाती है, जिससे हमारे फेफड़े जो है वो आगे फूलते हैं, एक्सपेंड होते हैं, बढ़ते हैं। तो इसको कहते हैं जब वो बढ़ना कम कर देते हैं, जब वो एक्सपेंड होना कम कर देते हैं तो हमारी बॉडी में acute respiratory distress syndrome create हो जाता है। अब ये जो मेडिसिन है इटोलिजुमेब, ये एक तरह की बायोलॉजिक या बा-, एक तरह की बायोलॉजिक ड्रग है, यानी कि इसको इंजेक्शन या आईवी इन्फ्यूजन के द्वारा बॉडी में इंजेक्ट किया जाएगा। अब बायोलॉजिक ड्रग का मतलब क्या होता है, ये एक तरह का ऐसा प्रोटीन बेस्ड ड्रग होता है जो कि इंसान के ही सेल से बनाया जाता है, या लेबोरेटरी में इंसान का ही पार्ट का कुछ सेल लिया जाएगा। बेसिकली ये टी सेल से मिलके बनता है, यहाँ पर लिखा नहीं है, मेंशन नहीं है, बट मैं आपको एडिशनल इन्फॉर्मेशन दे देती हूँ कि ये जो, अ, बायोलॉजिक, अ, प्रोटीन बेस्ड ड्रग्स होते हैं ये बेसिकली, अ, जो टी सेल्स होते हैं बॉडी में उनसे मिलकर बनता है। लेबोरेटरी में इनका, इन सेल्स का कल्चर किया जाता है, मतलब इन पे रिसर्च वगैरह की जाती है, फिर ये ड्रग्स जो हैं वो बनकर आती हैं। और इन ड्रग्स का जो फंक्शन होता है वो ट्रेडिशनल सिस्टमेटिक ड्रग्स से काफ़ी डिफरेंट होता है। मतलब ट्रेडिशनल ड्रग्स कैसे वर्क करती हैं कि आपने दवाई ले ली और वो पूरी ही बॉडी में असर करेंगी। अगर आप कोई पेन किलर ले रहे हैं तो वो जो पेन किलर है वो पूरी बॉडी में असर करती है, कहीं पर भी आपको दर्द है वहाँ पर भी करेगी और जहाँ पर आपको पेन नहीं है वो वहाँ पर भी असर करेगी। लेकिन जो बायोलॉजिक ड्रग्स होती हैं वो उनका एक स्पेसिफिक पार्ट का टारगेट होता है, वो सिर्फ जहाँ पर बीमारी है, जहाँ पर, अ, कोई भी मैल फंक्शनिंग हो रही है बॉडी में, वो सिर्फ उसी स्पेसिफिक टारगेट में जाकर वो अपना जो इम्यून सिस्टम है उसमें, अ, काम करना स्टार्ट करेगी और उसी स्पेसिफिक टारगेट में वो वर्क करेगी। तो ये काम होता है बायोलॉजिक ड्रग का।
अब हम बात कर लेते हैं drug controller general of India के बारे में। नाम से ही पता चल रहा है कि जो ड्रग है ये उसको कंट्रोल करती है, यानी कि जितने भी ड्रग्स, वैक्सीन, ब्लड टेस्ट और अन्य तरह के जितने भी टेस्ट होते हैं वो उन सबको ये अप्रूवल, लाइसेंस और उनको किसी स्पेसिफाइड कैटेगरी में रखने का ये काम करती है। और जितने भी ड्रग की कंपनीज होती हैं उन पर ये मॉनिटर करने का भी काम करती है। ये ministry of health and family welfare के अंडर काम करती है। तो ये हमने कुछ drug control general of India के बारे में भी जाना। अब देखते हैं अपना नेक्स्ट आर्टिकल। तो हमारा नेक्स्ट आर्टिकल है Assam keelback spotted for the first time in 129 years. Context ये है कि आप यहाँ पर पिक्चर में ये स्नेक देख सकते हैं, इसका नाम है असम कीलबैक और ये असम में ही एंडेमिक है, यानी कि वहीं पर ही पाया जाता है। लास्ट टाइम इसको 129 इयर्स पहले देखा गया था 1891 में, और जिन्होंने इसको स्पॉट किया था वो, वो थे एक ब्रिटिश टी प्लांटर जिनका नाम था सैमुअल एडवर्ड पर्ल। इसको अब दोबारा से असम में ही स्पॉट किया गया है। 2018 में इसको फाउंड किया गया था पोबा रिजर्व फॉरेस्ट के आसपास, और तो उसी टाइम से जो वर्ल्ड इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया है, यानी कि wild life institute of India है, उन्होंने इसको रिट्रेस करने का एक एक्सपीडिशन चला दिया। अब ऐसा होता है कि जो स्नेक होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा मिलते नहीं हैं क्योंकि उनको ट्रेस करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल रहता है, तो इसलिए इसको दो साल लगे इसको ट्रेस करने में। तो अब हम बात कर लेते हैं असम कीलबैक स्नेक के बारे में। ये एक तरह का नॉन वेनमस यानी कि बिना जहर का स्नेक है। इसका जो नाम है वो सैमुअल पर्ल, और जो जिस प्लेस पर ये पाया गया था फर्स्ट टाइम उस प्लेस पर इसका नाम पड़ा है। ये एक बहुत ही छोटा सांप होता है, मैक्सिमम लंबाई इसकी 60 सेंटीमीटर तक होती है। ये ब्राउनिश कलर का होता है और इसके पेट पर आपको डिफरेंट टाइप्स के पैटर्न भी देखने को मिलेंगे। इसका जो जीनस है यानी कि इसकी जो जाति है वो है हर्पेटोरस, जो कि बिलोंग करती है एक छोटे से स्मॉलर ग्रुप से, जो कि चार स्पीशीज़ में आप इसको देख सकते हैं। मतलब इस जो जीनस है, इसकी जो जाति है उसमें आप चार तरह के और स्पीशीज़ सांप की देख सकते हैं। और ये जो सांप है ये फाउंड किया जाता है ईस्टर्न और वेस्टर्न हिमालयाज़ के आसपास, साउदर्न चाइना के आसपास और नॉर्थ ईस्ट इंडिया में। और इसको IUCN रेड लिस्ट की डाटा डेफिशिएंट कैटेगरी में रखा गया है। डाटा डेफिशिएंट मतलब कि ऐसी कैटेगरी होती है IUCN की जिसमें जो स्पीशी है, जो भी एनिमल होगा या प्लांट होगा, उसका जो डेटा है वो इतना नहीं है कि हम उस पर एस्टिमेशन लगा पाएँ, कोई भी रिसर्च कर पाएँ। तो मतलब इतना कम डाटा है या फिर जो डाटा है वो अप्रोक्स है ही नहीं, तो उसको कैटेगरी को हम कहते हैं डेटा डेफिशिएंट। क्योंकि ये से जो सांप होते हैं वो एक तरह के रेप्टाइल हैं और इनका डाटा इतना मिलता नहीं है, ये इधर उधर चले जाते हैं, तो इसलिए इनका डाटा प्रॉपर तरीके से अवेलेबल नहीं होता।
तो ऐसी जो स्पीशीज़ होती हैं जिनका जो कैटेगरी डाटा डेफिशिएंट में आती हैं, उनका जो स्टेटस है वो जानना काफ़ी डिफ़िकल्ट हो जाता है। अब हम जान लेते हैं पोबा रिजर्व फॉरेस्ट के बारे में। पोबा रिजर्व फॉरेस्ट जो है वो असम और अरुणाचल के बॉर्डर पर आपको देखने को मिलेगा। असम में ही है लेकिन असम और अरुणाचल के बॉर्डर पर आपको देखने को मिलेगा। और इस पोबा रिजर्व फॉरेस्ट से एक हाईवे पास होता है जिसका नाम है नेशनल हाईवे 15। ये जो क्वेश्चन है कि नेशनल हाईवे 15 कौन से स्टेट से होकर पास होता है, ये UPSC में पूछा जा चुका है। तो आपको याद रखना है कि नेशनल हाईवे 15 जो है वो असम से पास होता है, असम और अरुणाचल में, और इसके सेंटर में पड़ता है पोबा रिजर्व फॉरेस्ट। आप यहाँ पर पिक्चर में भी देख सकते हैं, यहाँ पर आपको देखना होगा ये पोबा रिजर्व फॉरेस्ट, और ये येलो कलर की लाइन जो है ये है नेशनल हाईवे 15, एन एच 15, और ये पूरा एरिया आता है असम में, और ऊपर आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा अरुणाचल प्रदेश। ये जो फॉरेस्ट है ये काफ़ी ज़्यादा थ्रेटेंड की लिस्ट में आ चुका है क्योंकि यहाँ पे जो फॉरेस्ट है वो काफ़ी ज़्यादा डिस्ट्रक्शन हो रहा है। इलीगल हंटिंग होती है, पोचिंग होती है, जो फॉरेस्ट रिसोर्सेज होते हैं वो उनको इलीगल तरीके से उनको ऑक्यूपाई करने की कोशिश करते हैं लोग। तो ये कुछ बातें आपको याद रखनी है। अब देखते हैं हम अपना नेक्स्ट आर्टिकल। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल है India's tiger census of 2018 sets a Guinness world record. Context ये है कि 2018 में जो टाइगर सेंसस हुआ था इंडिया में, उसने गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड दर्ज कर दिया है। क्यों? क्योंकि जितने भी कैमरास ट्रैप वाइल्ड लाइफ सर्वेज हैं जो इंडिया में लगाए गए हैं, यानी कि टाइगर्स को प्रॉपर तरीके से मॉनिटर करने के लिए जो कैमरास लगाए गए हैं उन वो हमने वर्ल्ड में सबसे लार्जेस्ट लगाए गए हैं। और 2018 में जब टाइगर सेंसस निकल के आया था तो हमने अपने टारगेट से पहले ही, टारगेट से काफ़ी पहले ही अपना जो डबल करने का टारगेट है टाइगर्स को वो अचीव कर लिया है और ये हमने वर्ल्ड में गिनीज रिकॉर्ड बना लिया है। तो हम जानते हैं इस टाइगर सेंसस के बारे में। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये जो टाइगर सेंसस है ये हर 4 साल में रिलीज़ होता है और ये ग्लोबल टाइगर डे के दिन रिलीज़ किया जाता है जो कि ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जुलाई को सेलिब्रेट किया जाता है। तो हम देख लेते हैं टाइगर की क्या स्थिति है इंडिया में। अगर आप पूरी कंट्री में देखेंगे तो आपको करीबन तीन, तीन हज़ार के आसपास टाइगर्स देखने को मिल जाएंगे लेटेस्ट सेंसस के हिसाब से, यानी कि 2018 में जो सेंसस आया था उसके हिसाब से पूरी कंट्री में अप्रोक्स 3000 के आसपास आपको टाइगर्स देखने को मिल जाएंगे। अब इंडिया की माने तो इंडिया टोटल टाइगर्स का एक लौता ऐसा होम है जहाँ पर 75% जो है टाइगर्स रहते हैं। ऑल ओवर द ग्लोब की अगर देखें तो पूरे ग्लोब में से 75% जो टाइगर्स हैं वो सिर्फ इंडिया में ही पाए जाते हैं।
2010 में 10 कंट्रियों ने मिलकर ये एक टारगेट सेट किया था कि 2022 तक हम सारी की सारी 10 कंट्रियाँ जो हैं वो अपने टाइगर्स को डबल कर लेंगी। तो इंडिया ने सबसे पहले अपना जो ये टारगेट है वो अचीव किया है। इंडिया ने अपना जो टारगेट है वो 2018 में ही, 4 साल पहले ही पूरा कर लिया और हमारा जो टारगेट है डबल करने का, हम डबल से भी आगे हमने उसको क्रॉस कर लिया है। और इस एग्रीमेंट को सेंट पीटर्सबर्ग टाइगर टारगेट के नाम से बुलाया जाता है, जो कि 2010 में 10 कंट्रियों के द्वारा साइन किया गया था और जो टारगेट है वो 2022 में रखा गया था। हर टाइगर, हर कंट्री के जो टाइगर है उनको डबल करने की बात की गई थी। अब तक की अगर देखें तो अब तक इंडिया में 4 बार टाइगर सेंसस हो चुका है। 2018 में जो सेंसस हुआ था वो हमारा फोर्थ सेंसस था। तो आप चार-चार साल का गैप लगा के देख सकते हैं कि जो फर्स्ट सेंसस है वो कब हुआ था। और आपका ये क्वेश्चन भी है, आप मुझे बताइए हमारा फर्स्ट टाइगर सेंसस जो है वो कब हुआ था। अब हम देख लेते हैं कि इंडिया में जो सबसे हाईएस्ट टाइगर है वो कौन सी स्टेट में है। तो सबसे हाईएस्ट टाइगर जो है वो मध्य प्रदेश में आपको देखने को मिलेंगे। अप्रॉक्स 526 टाइगर्स वहाँ पर हैं। सेकंड नंबर पे आता है कर्नाटका, जिसके पास 524 टाइगर्स हैं। और इसी के बाद थर्ड नंबर पे आता है उत्तराखंड, जिसके पास 442 टाइगर्स हैं। पिछले पाँच सालों में जो टाइगर के प्रोटेक्टेड एरियाज़ हैं उनमें भी इंक्रीज़ देखने को मिला है। मध्य प्रदेश का जो पेंच टाइगर रिजर्व है उसमें सबसे हाईएस्ट नंबर ऑफ टाइगर्स देखने को मिलेंगे। सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व जो कि तमिलनाडु में सिचुएटेड है उसमें सबसे मैक्सिमम इम्प्रूवमेंट आपको देखने को मिलेगी। हालांकि छत्तीसगढ़ और, और, और मिजोरम में आपको टाइगर के नंबर में डिक्लाइन देखने को मिलेगा। ये तो मैंने आपको बता दिया था कि जो टाइगर सेंसस है वो हर चार साल में देखने को मिलता है और इसको जो रिपोर्ट को रिलीज़ करने वाली जो एजेंसी है वो है नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी। और इस अथॉरिटी को बैक सपोर्ट मिलती है wild life institution of India से। और हर स्टेट में जो इम्प्लीमेंट करने का काम करती है वो है स्टेट फॉरेस्ट डिपार्टमेंट और उसके पार्टनर्स। जो ग्लोबल टाइगर डे है वो ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जुलाई को सेलिब्रेट किया जाता है। आपको मैं बता दूं कि जो एलिफेंट टाइगर सेंसस है वो हर पाँच साल में रिलीज़ होता है और जो टाइगर सेंसस है वो हर चार साल में रिलीज़ होता है। अगर क्वेश्चन बने तो आप इसका आंसर कर पाएंगे कि जो टाइगर सेंसस है वो हर पाँच साल में रिलीज़ होता है और लास्ट जो उसकी रिपोर्ट है वो 2017 में देखने को मिली थी। अब देख लेते हैं अपना नेक्स्ट आर्टिकल। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल बात कर रहा है net grid to get information of suspects from F I Rs. Context ये है कि अभी नेट ग्रिड यानी कि नेशनल इंटेलिजेंस ग्रिड और नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो जिसको हम एन सी आर बी के नाम से बुलाते हैं, उन दोनों ने आपस में एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग यानी कि एक एग्रीमेंट साइन कर लिया है, जिससे जो भी ऑनलाइन डाटा होते हैं एफ आई आरस के और जो भी स्टोलन व्हीकल्स के डाटा होते हैं उनको एक ही जगह पर अब एक्सेस किया जा सकेगा। तो हमारे लिए ये नेट ग्रिड जानना इम्पोर्टेंट हो जाता है। क्या है ये नेट ग्रिड?
इसका जो कॉन्सेप्ट है, यानी कि ऐसी जो सोच है कि ऐसा कुछ होना चाहिए इंडिया में नेट ग्रिड टाइप का, तो वो 2009 में कॉन्सेप्चुलाइज हुआ था, यानी कि ऐसी सोच रखी गई थी कि ऐसा कॉन्सेप्ट होना चाहिए। नेट ग्रिड क्या काम करता है, ये एक तरह का वन स्टॉप डेस्टिनेशन है। जितने भी सिक्योरिटी और इंटेलिजेंस एजेंसी है उनको एक ही जगह पर जो डाटा है वो प्रोवाइड हो जाता है। और ये डाटा किससे रिलेटेड होता है, जो भी इमिग्रेंट्स होते हैं, इमिग्रेशन यानी कि जो फॉरेन कंट्रीज से परमानेंटली जो हमारी कंट्री में रहने के लिए आए होते हैं उन लोगों को हम इमिग्रेंट्स बोलते हैं। उनकी एंट्री और एग्जिट के जो रिकॉर्ड होते हैं वो इसमें रखे जाते हैं। बैंकिंग और टेलीफोन डिटेल्स इसमें रखी जाती हैं और बैंकिंग से रिलेटेड, टैक्स से रिलेटेड जो इन्फॉर्मेशंस हैं वो इस नेट ग्रिड के पास होती हैं। और ये नेट ग्रिड एक तरह का वन स्टॉप डेस्टिनेशन है। दस जो सेंट्रल एजेंसीज हैं वो इसके डेटा को एक्सेस कर सकती हैं, यानी कि ऐसी सेंट्रल एजेंसीज जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा डायरेक्ट की जाती हैं, जैसे कि इंटेलिजेंस ब्यूरो हो गया, रो हो गया, ऐसी ऐसी सीबीआई हो गए, एनआईए हो गया, तो ऐसी ऐसी एजेंसीज इस के डेटा को एक्सेस कर सकती हैं। ये एक काफ़ी पॉजिटिव वे में इसको देखा जा रहा है कि हमारी कंट्री के पास एक ऐसा सिस्टम डेवलप हो गया है जहाँ पर हर तरीके का जो डेटा है वो एक ही प्लेटफॉर्म पे अवेलेबल हो रहा है। तो अलग-अलग रिकॉर्ड्स मेंटेन करने की ज़रूरत नहीं है, आप सारे ही रिकॉर्ड्स को इकट्ठा एक ही जगह पर आप स्टोर कर सकते हैं, वहीं से आप एक्सेस कर सकते हैं। और जितनी भी ये सेंट्रल लेवल की एजेंसीज़ है, काफ़ी बड़ी एजेंसीज़ हैं, और ये टेरर अटैक को सस, जो भी सस्पेक्ट होते हैं टेरर अटैक, अटैक में, उनको आइडेंटिफाई करने में भी काफ़ी हेल्पफुल रहेगा ये नेट ग्रिड। तो ऐसा इसके बारे में माना जा रहा है। लेकिन काफ़ी सारे क्रिटिक्स भी हैं, काफ़ी सारे इसमें क्रिटिसिज्म भी होते हैं, यानी कि काफ़ी लोग इसको नेगेटिव वे में भी लेते हैं। क्यों? क्योंकि लोग बोलते हैं कि इससे जो प्राइवेसी और जो कि कॉन्फिडेंशियलिटी है पर्सनल इंफॉर्मेशन की, वो हमारी लीक हो सकती है, उसका वायलेशन हो रहा है हमारी प्राइवेसी का, और हमारे जो इन्फॉर्मेशन है, पर्सनल इन्फॉर्मेशन है, उसका हनन हो रहा है, वायलेशन हो सकता है। और एक और इसमें मेजर क्रिटिसिज्म ये है कि इसको एक्सेस करने की पावर सिर्फ इन दस सेंट्रल एजेंसीज़ के पास है, जो कि काफ़ी हाई लेवल के अथॉरिटीज़ हैं। लेकिन जो कि स्टेट लेवल की हैं और पुलिस वगैरह हैं वो इसको एक्सेस, इस डेटा को एक्सेस नहीं कर सकती। और पुलिस का काम क्या होता है कि ताकि जो भी पीड़ित है उसको इमीडिएट रिलीफ दिलाया जा सके, तो पुलिस वगैरह तो एक्सेस नहीं कर सकती, तो इसलिए ये एक, एक और इसमें क्रिटिसिज्म है। और ये भी बोला गया है कि ये डिजिटल जो डेटाबेस होते हैं वो इतने ज़्यादा सिक्योर नहीं होते हैं, उनका मिसयूज़ आसानी से किया जा सकता है।
तो ये हमने बात की नेटग्रिड के बारे में। अब देखते हैं अपना नेक्स्ट आर्टिकल। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल बात कर रहा है disabled are entitled to same benefits of S C S T quota says Supreme Court. Context क्या है कि अभी सुप्रीम कोर्ट ने ये बोला है कि ये ऑब्जर्व किया है कि जो पर्सन्स विद डिसेबिलिटी हैं वो भी एक तरह से सोशली बैकवर्ड हैं, जैसे कि एससी और एसटी के लोग होते हैं, तो हमें उन्हें भी कुछ स्पेशल बेनिफिट्स ऑफ रिलैक्सेशन देने की ज़रूरत है एम्प्लॉयमेंट और एजुकेशन में। एस सी एस टी यानी कि शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब्स, शेड्यूल कास्ट मतलब दलित और शेड्यूल ट्राइब्स मतलब वो लोग जो कि आदिवासी हैं। तो शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब्स को जैसे रिजर्वेशन दी जाती है जॉब्स और रिलैक्सेशन दी जाती है एजुकेशन में, उसी तरीके से सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि जो डिसेबल्ड पर्सन होते हैं उस उनको भी अब रिलैक्सेशन देनी इम्पोर्टेंट है, क्योंकि वो लोग भी एक तरह से देखा गया है कि वो लोग भी सोशली बैकवर्ड जो है वो फेस करते हैं। तो हम देख लेते हैं कि ये जो वर्डिक्ट है ये सुप्रीम कोर्ट का एक्चुअली वर्डिक्ट नहीं है, अभी सिर्फ ये ऑब्जर्व किया जा रहा है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, लेकिन इसका बैकग्राउंड क्या है, कहाँ से ये जो इशू है वो क्रिएट हुआ। तो एक पर्सन है जिनका नाम है आर्यन राज, वो एक स्पेशली एबल्ड पर्सन है और उन्होंने एक पिटीशन दायर दर्ज की थी Punjab and Haryana high court में। लेकिन एक एक्ट है 2016 का, right of persons with disability act 2016, उसमें ये मेंशन है कि गवर्नमेंट में जितने भी हायर एजुकेशन के इंस्टीट्यूशंस हैं, कॉलेजेस हैं, उनको ये कंपलसरी है कि वो अपना पाँच परसेंट जो है वो सीट्स डिसेबल्ड पर्सन के लिए रखें, और जितने भी एम्प्लॉयमेंट की कंपनीज हैं पब्लिक एम्प्लॉयमेंट की, तो उनको ये मेंशन है कि वो अपना चार परसेंट सीट जो है वो डिसेबल्ड पर्सन के लिए फिक्स रखें। लेकिन जो आर्यन राज है उनको डिनाई कर दिया गया कि हम आपको एडमिशन तभी देंगे जब आप जनरल कैटेगरी का 40 परसेंट का क्राइटेरिया आप फुलफ़िल करेंगे, जबकि एस सी एस टी का जो एडमिशन का क्राइटेरिया है वो 35 परसेंट के लिए है। तो इसलिए इन्होंने Haryana Punjab and Haryana high court में ये पिटीशन दर्ज किया और ये आगे चल के सुप्रीम कोर्ट में पहुंचा और सुप्रीम कोर्ट ने ये ऑब्जर्व किया कि जो डिसेबल्ड पर्सन है उनको भी इक्वल अपॉर्चुनिटी मिलनी चाहिए एजुकेशन और एम्प्लॉयमेंट में, इसलिए उनको उनके लिए भी कुछ रिलैक्सेशन और बेनिफिट्स निकालने चाहिए जैसे हमने एससी और एसटी के लिए निकाले हुए हैं। तो देख लेते हैं क्या है ऐसे बेनिफिट्स जो एससी एसटी को मिले हुए हैं। सबसे पहले बात करते हैं आर्टिकल 15 क्लोज 4 की। तो इसमें ये मेंशन्ड है कि जो स्टेट है वो स्पेशल प्रोविजंस बना सकता है एससी और एसटी के लिए, जो कि उनके एडमिशन में जो खर्चा आता है, जो फीस है, उसको वो कम कर सकते हैं और उनके लिए वो हॉस्टल्स भी बिल्डअप कर सकते हैं। आर्टिकल 15 क्लॉज 5 में ये मेंशन है कि स्टेट को ये पावर है कि वो जो सीट्स हैं एससी और एसटी के लिए एडमिशन्स के अंडर उनको वो जो सीट्स हैं उनको वो रिजर्व कर सकते हैं। जितने भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं, चाहे वो प्राइवेट हैं और चाहे वो नॉन प्राइवेट हैं यानी कि गवर्नमेंट है, एडेड है या फिर नॉन एडेड है, स्टेट के द्वारा, तो उनको ये पावर है स्टेट को कि वो आर्टिकल 15 क्लोज 5 के अंदर जो भी रिजर्वेशन है उनके लिए सीट्स रिजर्व कर सकते हैं एस सी एस टी के लिए। आर्टिकल 16 क्लोज 4 ये बोलता है कि जितने भी जो स्टेट है अपने पर्टिकुलर स्टेट में वो एस सी और एस टी के लिए जो एम्प्लॉयमेंट है उसके लिए जो पोस्ट हैं उनको वो उनके लिए वो रिजर्वेशन फिक्स्ड कर सकता है। तो आर्टिकल 15 क्लोज 4 में स्टेट एस सी एस टी के लिए जो उनकी फ़ीस है उनको कम कर सकता है, उनके लिए हॉस्टल्स बिल्डअप कर सकता है। आर्टिकल 15 क्लोज 5 में जो स्टेट है वो एस सी एस टी के एडमिशन की जो रिजर्वेशन है उनको वो मैनेज कर सकता है। आर्टिकल 16 क्लोज 4 में जो स्टेट है वो एम्प्लॉयमेंट को लेकर डिसीजंस ले सकता है एस सी और एस टी के लिए। इंडिया के भी कुछ इनिशिएटिव्स हैं डिसेबल्ड पर्सनस को लेके, हम एक एक करके उनके बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहला है rights of persons with disability act 2016। इस एक्ट में ये मेंशन है कि जो भी डिसेबल्ड पर्सन होगा उसको 5% या उससे ज़्यादा सीट्स जो हैं वो गवर्नमेंट हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स में प्रोवाइड होंगी और 4% या उससे ज़्यादा सीट्स जो हैं उनको गवर्नमेंट जॉब्स के लिए प्रोवाइड होंगी। सेकंड है एक्सेसिबल इंडिया कैंपेन। इसमें जितने भी दिव्यांगजन हैं उनके लिए एक्सेसिबल टॉयलेट्स की फैसिलिटी उनको प्रोवाइड करी जाएगी। थर्ड है Deen Dayal disabled rehabilitation centre scheme. Fourth है assistance to disabled person for purchase fitting of aid and appliances. इसमें क्या होगा कि जितने भी ब्लाइंड डेफ पर्सनस हैं उनको एज आ उनको सामान पहुंचाया जाएगा ताकि उनको कन्वीनियंस हो सके अपनी डे टू डे लाइफ को जीने के लिए। फिफ्थ है national fellowship for student with disability. इनमें इसको स्कॉलरशिप्स वगैरह प्रोवाइड की जाती हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। आज का लेक्चर यहीं एंड होता है। आई होप आपको लेक्चर अच्छा लगा। अगर अच्छा लगा तो लाइक कर दें और अगर आपको मेरे लेक्चर से कुछ बेनिफिट हो रहा है तो मेरे चैनल को दूसरों तक भी शेयर कर दें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को मैं अपने लेक्चर्स का फ़ायदा पहुंचा सकूं। So thank you so much, have a nice day.